Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं class 6 geography chapter 1 the earth in the solar system का नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें बोला गया है namesomeoftheheavenlybodies, यानी कि आपको नाम बताना है कुछ heavenly bodies का। Heavenly bodies यानी कि ऐसी बॉडीज जो कि आपको आकाश में यानी कि आसमान में दिखाई देती है या फिर जो होती है। देखिए कुछ heavenly bodies आपको दिखती है, कुछ नहीं दिखती है। तो हेवनली का मतलब होता है आसमान या फिर आकाश में। ओके, नाम से क्लियर है, हेवनली यानी कि जो आसमान में जो बॉडीज है, जो भी चीजें हैं, उनके आपको यहाँ पे नाम बताना है। ओके, तो चलिए देखते हैं। A planet, a star, a satellite, comets, meteors, black hole, white dwarfs etcetera are the heavenly bodies. तो इसका मतलब है ये सब चीजें मिलकर के planet, star, satellite, comets, meteors, black hole, white dwarf, ये सब जो मिलकर के जो चीज बनाते हैं या फिर ये जो चीजें हैं वो heavenly bodies है, यानी कि जो आसमान में आकाश में बॉडीज होती है वो ये सब होता है। अब ये चलिए वन बाय वन आपको मैं एक्सप्लेन करता हूँ ये चीजें क्या होती है। प्लेनेट क्या होते हैं? जो कि सन के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, राइट स्टूडेंट्स। सन के चारों तरफ जो चक्कर लगाते हैं उन बॉडीज को हम बोलते हैं प्लेनेट्स। जैसे कि ये सन है तो सन के चारों तरफ जो है बहुत सारे प्लेनेट्स इस टाइप से चक्कर लगाते हैं स्टूडेंट्स, तो उनको हम बोलते हैं प्लेनेट्स। ठीक है। स्टार, स्टार क्या होता है? जिनमें हीट होती है, उनकी खुद की लाइट होती है, उनको हम बोलते हैं स्टार। सन भी एक तरह का स्टार ही होता है। ओके, क्यों? क्योंकि सन के पास खुद की लाइट होती है और हीट होती है। नेक्स्ट सैटेलाइट। सैटेलाइट क्या होता है? जो कि प्लेनेट के चारों तरफ घूमते हैं। अगर ये प्लेनेट है तो प्लेनेट के चारों तरफ जो चक्कर लगाते हैं उसको क्या बोलते हैं हम? सैटेलाइट। कॉमेट्स, कॉमेट्स क्या होता है? चलिए आपको डायग्राम से दिखाते हैं। तो ये जो आपको हेवनली बॉडी दिख रही है इसको हम बोलते हैं कॉमेट्स। कॉमेट्स क्या होते हैं? बेसिकली बहुत बड़े बॉल शेप में होते हैं और इनके ऊपर डर्टी आइस या स्नो होती है, जो कि हमने आपको पिछले क्वेश्चन में समझाए थे, राइट। यानी कि बड़ा सा बॉल जिसमें गंदी सी बर्फ जो है उस चीज का ये बना हुआ होता है। नेक्स्ट मीटियोर्स। मीटियोर्स का डायग्राम देखते हैं। ये देखिए जो ये आपको दिख रहा है ना, इसको हम बोलते हैं मीटियोर्स। ये भी heavenly bodies है क्योंकि ये आसमान में होते हैं। नेक्स्ट है ब्लैक होल। तो चलिए डायग्राम देखते हैं। ये है ब्लैक होल, राइट। आपको होल टाइप का दिख रहा है, इसको बोला गया है ब्लैक होल। ये भी हेवनली बॉडी है, आसमान में होती है। नेक्स्ट है व्हाइट ड्वार्फ्स। चलिए इसका भी डायग्राम देखते हैं। तो ये जो आपको दिख रहा है इसको हम बोलते हैं व्हाइट ड्वार्फ। ये भी एक heavenly bodies है। तो इस टाइप से और भी बहुत सारी बॉडीज होती हैं जो कि आपको हेवनली यानी कि आकाश में आसमान में दिखाई देंगी और कुछ नहीं दिखाई देंगी, मतलब होती तो हैं। तो ये सब होती है heavenly bodies. Okay students, I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।